नारायण नारायण दोस्तों, पता उस दिन मैं अपने, हमारे जो फैमिली फ्रेंड हैं जुगल किशोर जी, उनके घर गई। मैं उनके घर की बेल बजाने ही वाली थी कि अंदर से बहुत ज़ोर ज़ोर से जुगल किशोर जी की आवाज़ें आ रही थी। And you know I was damn surprise because Jugal Jugal Kishore ji कभी भी ऊँची आवाज़ में बात नहीं करते हैं। और उस दिन वो इतनी ज़ोर ज़ोर से बोल रहे थे, इतनी ज़ोर ज़ोर से बोल रहे थे, मुझे लग रहा था पता नहीं क्या हो गया, ऐसी कौन सी बात हो गई जो ये इतना ज़ोर ज़ोर से बोल रहे हैं। एक बार तो मैंने सोचा चलो मैं चली जाती हूँ वापस पलट कर, पता नहीं हस्बैंड वाइफ में कोई प्रॉब्लम हो गई होगी इसलिए बोल रहे हैं, पर मुझे लगा नहीं, ये मेरे फैमिली फ्रेंड हैं, इनके हो सकता है कोई फैमिली मैटर्स ऐसे हों जिनमें मैं इनकी हेल्प कर दूँ। मैंने डोर बेल बजाई और मैं अंदर गई। अंदर गई तो मैंने देखा जुगल किशोर जी एकदम तमतमाए हुए सोफ़ा पर बैठे हुए थे और उनकी पत्नी सामने खड़ी हुई थी। मैं आई तो उन्होंने मुझे इनवाइट बुलाया, अंदर बिठाया उठाया, पानी पीने को दिया और मुझसे पूछा चाय पियेंगी? मैंने कहा हाँ मैं चाय पीऊँगी। तो भाभी तो अंदर चली गई चाय बनाने के लिए और मैं जुगल किशोर जी के पास सोफ़ा पर बैठी हुई थी। मैंने कहा क्या हुआ भाई, आज आपको किस बात का गुस्सा चढ़ रहा था जो आप इतनी ज़ोर ज़ोर से बोलते चले जा रहे थे, बोलते चले जा रहे थे? तो जुगल किशोर जी ने कहा, बोले मधु एक बात बताओ, तुम तुम्हारा जिस दिन जन्म हुआ तुम्हें पता था कि तुम उस दिन जन्म लेने वाली हो? मैंने कहा क्या बात कर रहे हो आप भी भाई, मुझे कैसे पता होगा मैं उस दिन जन्म लेने वाली हूँ, ये तो भगवान के हाथ में है। बोले अच्छा एक बात बताओ मधु, जब तुम्हारे पापा इस दुनिया से चले गए तो क्या उनसे उन्होंने किसी पंडित से पूछा था कि भाई मैं इस समय चला जाऊँ? मुझको गुस्सा आया, मैंने कहा क्या बातें करते जा रहे हो जुगल किशोर जी, आप ऐसे कैसे कह रहे हो? ऐसे कौन पंडित से पूछ कर और अपनी मृत्यु को ग्रहण करता है? और आजकल आजकल क्या कभी भी कोई पंडित बताते ही नहीं है कि भाई आप इस दिन मरने वाले हो, आप मुझसे ऐसी कैसी बातें कर रहे हो? जुगल किशोर जी ने कहा देखो मधु, मैं तुम्हें यही समझाना चाह रहा हूँ, इस दुनिया में जब हम आते हैं तो क्या हम देखते हैं सोम मंगल बुध बृहस्पति शुक्र शनि या रविवार है? नहीं। क्या हम इस दुनिया से जाते हैं तो हम देखते हैं कि यहाँ सोमवार मंगलवार बुधवार रविवार बृहस्पतिवार शुक्रवार शनिवार कुछ है? नहीं। हम जब बिना किसी मुहूर्त के आते हैं दुनिया में और बिना किसी मुहूर्त के जाते हैं, बोले मधु तुम्हारी भाभी मेरे पीछे पड़ी हुई थी इन दुकान का मुहूर्त देखने के लिए कि आप पंद्रह दिन बाद में दुकान ज्वाइन कर रहे हैं, बुखार उखार चढ़ गया था मुझे, तो बोली पंद्रह दिन बाद दुकान ज्वाइन कर रहे हो तो मुहूर्त देख के जाओ। अब मैंने उनसे कहा वैसे मैंने कहा, जुगल किशोर जी, आजकल लोग ऐसे करते हैं ना कि टाइम देख लेते हैं कि हमारा बच्चे का इस, हमारा वाइफ का इस वक्त ऑपरेशन कीजिए और इस वक्त डिलीवरी कीजिए, ये शुभ अच्छा समय है, इस समय हम बच्चे को जन्म देना चाहते हैं। तो जुगल किशोर जी ठहाका मार के हंसने लगे। मैंने कहा, अरे, इसमें हंसने वाली कौन सी बात होगी? बोले, देखो मधु, मैं तुम्हें बता रहा हूँ, हमारे दो घर छोड़कर ही एक फैमिली है, उन लोगों ने भी ऐसे किया था। पंडित जी से पूछकर उन्होंने समय निश्चित कर लिया कि इस समय ऑपरेशन से वो अपना बेबी बॉर्न करेंगे। खुदा की कुदरत देखो, वो उनका बेबी ठीक एक दिन पहले आ गया। अब वो क्या करेंगे? वो कुछ नहीं कर सकते ना। तो ये तो सिर्फ एक हम लोगों को, आप मुझे बताओ, जिस दिन दुनिया बनी थी उस दिन ये सोमवार, रविवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार थे? मैंने कहा नहीं नहीं भाई, ये तो कुछ नहीं थे। तो फिर बोले, उन्होंने मेरे से कहा, बोले मधु तुम फिर खुद बताओ, क्यों हम हर चीज़ में मुहूर्त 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 के पीछे दौड़ते हैं? अरे जब ईश्वर ने कोई दिन बार नहीं देखा, सारे के सारे दिन एक जैसे बनाए हैं, सारी की सारी ऋतुएँ समय से आती हैं चली जाती हैं बिना मुहूर्त निकाले। मनुष्य का जन्म बिना मुहूर्त के होता है, मनुष्य की मृत्यु बिना मुहूर्त के होती है, तो बाकी सब चीज़ों में हम क्यों मुहूर्त के पीछे भागते हैं? बात तो मुझे भी आ, उनकी सही लग रही थी, क्योंकि मैं खुद भी ज़्यादा मुहूर्त वगैरह में इतना विश्वास नहीं रखती हूँ। और आ, हमारे ही देश में जैसे कि क्रिश्चियन सोसाइटी में होता है कि संडे की शादी होती है, वो भी बिना मुहूर्त देखे वो लोग संडे को शादी कर लेते हैं। हमारे देश में भी कुछ ऐसे सोसाइटीज़ हैं जिनमें बिना मुहूर्त के संडे या और किसी दिन को जो उनको सबसे ज़्यादा फेवरेबल होता है उस दिन निकाल कर शादी कर लेते हैं, पर कुछ लोग मुहूर्त के पीछे भागते हैं। तो ये जो एक बात बस मैं यही कहना चाह रही थी, जब ईश्वर ने मुहूर्त नहीं देखा जन्म का, मृत्यु का, इस दुनिया को बनाने का, ऋतुओं के आने जाने का, तो हम क्यों मुहूर्त के पीछे दौड़ रहे हैं? सब दिन शुभ हैं, सब दिन अच्छे हैं, क्योंकि सारे दिन उसी ईश्वर ने बनाए हैं। मैं जुगल किशोर जी की इस बात से बिल्कुल सहमत हूँ और मैं आई होप आप भी मेरी इस बात से सहमत होंगे कि ज़्यादा मुहूर्त वगैरह के पीछे मत दौड़िए। ये मैं सोचती हूँ, मैं आपसे ज़बरदस्ती नहीं कर रही हूँ। Okay friends, see you soon, bye.